वे रियल्मी 2 प्रो के बाद में जो रियल्मी का मार्केट में हुआ है ना मतलब सब लोग रियल्मी के फोन लगे गुम रहे हैं तो उस हिसाब से रियल्मी 3 प्रो का वेट करना बनता है और आज आप इस वीडियो को पुरा एंड तक देखो तो मैं आपको बताऊंगा कि रिय चाहिए अगर आपको रियल्मी 2 प्रो ले लिया है तो आपको रुकना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए क्या करना चाहिए आखिर आपको बताऊंगा तो देखें चलिए इंट्रो के बाद देखता है वीडियो स्टाटने से पहले अगर आपने बताऊंगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं के वरे भाई तो नीचे लाल कालकर बटन है उसको क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए पास में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाद दीजे ताकि आपको नोडिश मिल जा जैसे ही मैं कोई नया quality tech video डालता हूँ अब यहाँ पर अगर हम बात कहते है realme 2 pro की तो भाई जो market में उसने आग लगाई वो बिल्कुल कमाल की है अब ज्यादा बात फालतों कि नहीं करेंगे directly point पहेंगे तो हम आते realme 3 pro पे कब तक आएगा कैसा phone है और कहां से आएगा in fact जो realme 3 pro या realme 2 pro है यह सारे phones कहीं नहीं ओपो के phone से inspired है वो ओपो की design वगरा सब देख लेते हैं और मतलब same to same phone रहता है लगबग और उसमें कुछ ना कुछ features अपने add कर देता है तो यहाँ पर realme 3 pro में आपको बता जाता हूँ कि कि ओपो के phone का जो है वो remake kind of हो सकता है व और उसी phone को कम प्राइस पर बेच देता है तो हम लोग बिलकुल ऐसे पागल होया था realme को फोन को देखके तो यहाँ पर आपको screen जो है वो almost same देखने को लेगी जाके ने कि आपको वही 6.4 इंच की screen में देखने को लेगी हाला कि 0.1 या 0.2 इंचे स्थोड़ी से बड़ी ह हो जाए या super amoled नहीं तो at least amoled display तो हो गई होगा या वही एक ही बात मतलब companies अपना अपना नाम लगा कि आगा जोड़तर दवा कि होता after all हो ही है कि आपको एक OLED display देखने को मिलेगा अब OLED display के खासे हती होती है कि वहाँ पर आप in display fingerprint scanner लगा सकते हो तो क्या इस phone में आपको in display fingerprint scanner देखने को मिलेगा जी हाँ आपको मिल सकता है एक in display fingerprint scanner क्योंकि Oppo के K1 में भी आपको in display fingerprint scanner देखने को मिलता है बागी सारी चीज़े सेम रहेगी आपको भी micro USB port देखने को मिलेगा USB type C नहीं आएगा अगर Realme जैसे कि Oppo के design से inspire होके कुछ एक चीज़ अपनी add कर दे और Realme 2 Pro की थी बर थोड़ा से change हो सकता है क्योंकि fingerprint scanner अगर आगे आ जाता है तो पीछे की side काफी blank हो जाएगे तो यहां पर हो सकता है कि आपको diamond finish मिल जाए या उसके लगा जो dual tone finish होता है Oppo के phones की वो आपको मिल जाए तो इसके लिए camera में कहां पे change आएगा तो camera में चेंज उसके लगा जो body design है वो almost same to same रहेगी आपको notch तो मिलेगा ही हो सकता है like हम थोड़ा ज्यादा expect नहीं करना लगा ऐसा आपको नहीं लगता कि बिल्कुल full screen display मिल जाए तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा यहां पर color always वगर आप में भी वोई सारी चीज़े रहें बट यहां पर मेरी एक बहुती strong इच्छा है जासा कि आप जानता हो आप सब लोग जानता होगे कि उस phone के अंदर आपको या तो stock android देखने को मिल जाए या android one देखने को मिल जाए android one नहीं तो at least stock android तो देखने को मिल जाए हमको नहीं अच्छा लगता हो color always वाला skin और बहुत सार इसके लापको बैटरी वही 3500-600mAh अगर की मिल जाएगी यहां पर हो सकता आपको fast charging support मिल जाए क्योंकि realme 2 pro में नहीं देखने को मिला तो कुछ चीज़े realme 2 pro में जो नहीं थी वो आपको 3 pro में देखने को मिल सकते यसे कि fast charging हो गया आपका या front camera थोड़ो से improve हो गया तो य realme को जाए वो इसको price बहुत कम करने पड़ेगी यानि कि 14,000 के आसपास इसको launch करना पड़ेगा या आप 15,000 के आसपास भी कर सकते क्योंकि realme 2 pro already 14,000 का है अब यह phone कब launch होगा अब देखी जो realme है उसना announce कहता कि वो एक और launch event करेंगे इसी साल के अंदर एक और बार यानि क probably आपको normal December में एक और launch event देखने को मिलेगा बट यहाँ पर मैं ऐसा expect कर रहा हूँ कि आपको इस event में नहीं देखने को मिले realme 3 pro क्योंकि अगर इस event में देखने को मिला तो बात तो अच्छी होगी definitely but then again वो Xiaomi आले काम हो जाएंगे कि अगर आपने एक phone खरीदा Xiaomi का और अगल टाइम बाद 2-3 दिन बाद या 2-1 हफते बाद वापस से नहीं फोन लाउंच वायता है तो अगर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह था होता है तो जिन लोगों ना अल्रेटे रियल्मी 2 Pro लिया हुआ है उनको बड़ा दुख होगा तो प्रोबैबली इस लाउंच में न तो नीचे लाल कर अगर बटन है उसको क्लिक करके चैनल को स्क्राइब लीजे पास में जगंटी को बटन है उसको बड़ा जिये ताकि आप देख पाएं मेरे वीडियो सबसे बहले कि कि मैं आप रख लेसी टेक क्वालिट इंपरमिशिल वीडियो आपकी बाच्छा हिंदी तो फोी सबसे को बटन है उसको को बटन है जडियो आपका बटन है उसको कि मैं आपकी जसको के से बाटन सबस्छां को अंग ह요.